जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Naukari tak पे। आशा आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और जहां भी होंगे खुश होंगे। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं आप सभी के लिए जो नियोजित शिक्षक और शिक्षिका है, खासकर हमारे साथ हमारे सहयोगी भी हैं, तो उनको इतना ही कहेंगे, समय बहुत कम है, वाकई में कम है। मैं फिर बोल दूं, आपका सब कुछ नोटिफिकेशन हो, क्या हो, कैसे हो, फॉर्म कब से भरा जाएगा, ये आपको पता है, लेकिन पेपरों के माध्यम से आज के पेपर में भी बाकायदा दे चुका गया है कि आपको पढ़ाई करना होगा, एग्जाम तो होना तय है, एग्जाम देंगे, पास करेंगे, तब आप सक्षमता परीक्षा देने के बाद आप विशिष्ट शिक्षक कहलाएंगे, यानी राज्यकर्मी बन जाएंगे आप। तो इसमें आपको सबसे बड़ी बात आपको हम बता दें कि आपका एक प्रश्न अहम था कि सर ये फॉर्म कब से लिया जाएगा। पहले तो ये जान लीजिए, आज हो गया 25, कल हो जाएगा 26, तो कल के डेट में आपका विज्ञापन आएगा, नोटिफिकेशन आउट हो जाएगा कि सक्षमता परीक्षा में सिलेबस तो बता दिया गया है, कैसे क्या रहेगा, आपकी योग्यता कैसे रहेगी, क्या क्या लगेगा, बाकायदा नोटिफिकेशन कल आउट हो जाएगा 26 को। और इसके बाद आपका ऑनलाइन स्टार्ट होगा एक से, एक फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद एक फॉर्म भरने के बाद एग्जाम आपका 26 फरवरी से लेके 13 मार्च के बीच होगा। इतना आपको पता भी है और ये पेपरों के माध्यम से आप देख भी लीजिए क्या है। ये देखिए, 26 फरवरी से 13 मार्च के बीच परीक्षा ली जाएगी। 15 फरवरी आवेदन की अंतिम तिथि होगी, यानी 15 फरवरी अंतिम तिथि होगी। ये सारी बात को मैं बता देता हूं एक बार। ऑनलाइन होगी परीक्षा, 1 फरवरी से कर सकेंगे आवेदन। ऑनलाइन मोड में होगा, कंप्यूटर बेस्ड होगा, कंप्यूटर पे आपको क्लिक करना होगा। तो अभी से आप प्रैक्टिस कीजिए घर में या बगल के कहीं साइबर कैफे में जाके। लेकिन आपके पास समय नहीं है तो एक लैपटॉप ले लीजिए आप। लैपटॉप मिलता है 30 से 35 हजार में, एक महीना का पेमेंट लगेगा, लैपटॉप ले लीजिए। और मैं बता दूंगा, गूगल पे जाके एक साइट आता है, उस पर जाके आप प्रैक्टिस करते रहिएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो ये सारी जानकारियां आपको हम दे दें। देखिए यहाँ है ना, सफल परीक्षा में सफल नियोजित शिक्षक उत्तीर्ण होने के बाद कहलाएंगे विशिष्ट शिक्षक कहलाएंगे आप। और जिले में 9,500 है नियोजित शिक्षक, निगरानी में चल रहा है प्रमाण पत्र। ये बिहार शरीफ का न्यूज है, इस पे आप ना जाए, इतना जान लीजिए कि 26 जनवरी यानी कल आपका नोटिफिकेशन आउट हो जाएगा। 5 फरवरी से 16 फरवरी तक कर सकते हैं एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड भी आपका आ जाएगा। और एग्जाम 26 से लेके 13 मार्च के बीच में संभव है, यानी शिफ्ट में होगा। यही सारी बातें हैं। नियोजित शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा लेने की विभाग ने मंगलवार को कार्यक्रम जारी कर दिया। सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण होने के बाद आवंटित स्कूल में योगदान करने वाले विशिष्ट शिक्षक कहे जाएंगे। सक्षमता परीक्षा 150 अंकों की ली जाएगी। सभी प्रश्न एक अंक के ऑब्जेक्टिव होंगे। सक्षमता परीक्षा में शामिल होने के लिए 1 से 15 फरवरी तक आवेदन ऑनलाइन होगा। ये सारी बातें हैं। 3 जिला का चॉइस करने के लिए दिया जाएगा, 3 जिलों का देना होगा विकल्प। यानी आपको मैं सिलेबस भी आपको दिखा दूं।
ये देखिए आपको मैंने सिलेबस बता दिया, ये 1 To 5 का है, सभी का एग्जाम 1 To 5 हो, 6 से 8वीं हो, 9वीं से 10वीं हो, 11वीं से 12वीं के नियोजित शिक्षक हो, सभी का 150 मार्क्स का एग्जाम होगा। मैं फिर बोल दूं, ये देखिए डेढ़ सौ, डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, 150 मार्क्स का एग्जाम होगा, इसको याद कर लीजिए सर। और 150 मिनट यानी अढ़ाई घंटा दिया जाएगा। निगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं है। इसमें भी क्या 30 नंबर भाषा का रहेगा ही, अब पास करना अनिवार्य ये अभी नहीं बताया गया, कल के नोटिफिकेशन में पता चल जाएगा। 30 नंबर सभी का कंपलसरी है, 150 में की भाषा रहेगा, और 40 नंबर भी कंपलसरी है, सभी में देख लीजिए आप भाग 2 में सभी का 40 नंबर सामान्य अध्ययन यानी जीके जीएस आप पढ़ ही लीजिए। इसके अलावा 80 नंबर आपका विषय विशेष से होगा, आप जिस भी विषय में शिक्षक बनना चाहते हैं। और इस पे आधारित आपको मैं सीधे शब्दों में कहूं, कहीं भटकने की जरूरत नहीं है। आप अगर एनसीईआरटी पढ़ लेते हैं, एनसीईआरटी या एससीईआरटी बिहार सरकार वाला, देखिए बीपीएससी के आधार पे एग्जाम होगा। जैसा बीपीएससी ने अभी एग्जाम लिया शिक्षकों का, नए नए जो शिक्षक विद्यालय में आए हैं, तो उसी पैटर्न पे होगा। कोई मान लीजिए 1 से 5वीं में शिक्षक है, तो 1 To 5 वाले को छठी से 8वीं तक का बुक का अध्ययन होना चाहिए, वहां तक का पूछेगा। आप ऑलरेडी पढ़ा रहे हैं, दिक्कत नहीं होगा। तो आप प्रैक्टिस के लिए अगर सोच रहे हैं, जो भी 1 To 5 के सक्षमता परीक्षा देना चाहते हैं, तो आप ये आंख मूंद के किरण पब्लिकेशन का बुक ले लीजिए। किरण पब्लिकेशन का बुक है, इस बुक में जो बताया गया बीपीएससी परीक्षा का विषय, टीआरई 1, सभी उसी पे आधारित ये बुक है। 1 To 5 के लिए प्रैक्टिस बुक है। प्रैक्टिस करने का मतलब इसमें आपको व्याख्या भी दिया हुआ है, एनसीईआरटी पे आधारित दिया हुआ है, समझ गए। और जो छठी से 8वीं में सामाजिक विज्ञान के सक्षमता देना चाहते हैं तो एकमात्र बुक है। ज्यादा बुक नहीं पढ़ना है, आप ऑलरेडी पढ़े हैं, इसको बस रिवाइज करना है, प्रैक्टिस करना है। तो सामाजिक विज्ञान वाले ये ले लीजिए। जो गणित एवं विज्ञान के शिक्षक का सक्षमता देंगे छठी से 8वीं में, उनके लिए ये है। देखते हैं पूरा सब किरण पब्लिकेशन का बुक है। और ये ऐड इसलिए भी कर रहा है आपको कि आपको जानकारी होनी चाहिए। मार्केट में बहुत सारे बुक मिलेंगे, लेकिन इसने अपना नाम कमाया है, तो आप इस पे चले। और इसका रिजल्ट भी 100% रहा है। और जो 9वीं 10वीं में सामाजिक विज्ञान के शिक्षक बनेंगे, सक्षमता देने के बाद राज्यकर्मी विशेष शिक्षक बनेंगे, उनके लिए ये है। गणित के 9वीं 10वीं वालों के लिए ये है। फिर 9वीं 10वीं के विज्ञान के शिक्षक के लिए ये है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, शायद आपको काम आ जाएगा। आपने ले लिया, यानी कहने का मतलब है विषय विशेष पे आधारित जो भी पैटर्न मैंने बताया आपको उसी पे आधारित है। देखिए यहाँ आपको लिखा भी है, यहाँ देखिए आप इसमें देखिएगा, देखिए परीक्षा में 150 ऑब्जेक्टिव प्रश्न होंगे, जवाब देने के लिए 2.5 घंटे का समय निर्धारित है। ऑनलाइन परीक्षा से कंप्यूटर साक्षरता का भी होगा आकलन। बिहार सेकेंडरी एजुकेशन बोर्ड यानी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति, जिसके तहत आपने ब-, मैट्रिक पास किया होगा, इंटर पास किया होगा बिहार में, वही बोर्ड लेगा। तो एग्जाम का स्तर आप समझ सकते हैं, कोई ज्यादा हार्ड नहीं रहेगा। कम से कम बिहार बोर्ड का जो बुक है उसको पढ़ लीजिए, लेकिन आप कितना बुक पढ़िएगा, तो इसीलिए मैंने बुक बता दिया। एक बुक में उसी बुक को पढ़िए बस।
लेकिन पढ़ना आपको होगा। अब ये नहीं कि भागे, ज़्यादा यूट्यूब पे वीडियो मत देखिए, देखिए ठीक है आपकी मर्जी। और सबसे बड़ी बात है कि कितना किसको मार्क्स लाना होगा। यह साफ लिख गया है, लिखा हुआ है कि सामान्य वर्गों के अभ्यर्थियों के लिए चालीस फीसदी अंक लाना होगा। जो पिछड़ा वर्ग है यानी बीसी टू में आते हैं उनको साढ़े छत्तीस परसेंट, अति पिछड़ा वाले ईबीसी वाले को चौंतीस परसेंट, और जो एस सी एस टी या महिला है या पीएच में आते हैं उनको बत्तीस परसेंट। कितने का ये कमेंट था कि सर इसका मतलब क्या हुआ? मान लीजिए मैंने बोला कि जनरल को लाना होगा कितना परसेंट, चालीस परसेंट का, एक सौ पचास का, चूंकि एक सौ पचास का एग्जाम होगा तो एक सौ पचास का चालीस परसेंट लाना होगा। तो चालीस परसेंट का मतलब क्या, दो जीरो से दो कट गया, पंद्रह चौके साठ मार्क्स आपको लाना होगा जो भी जनरल में आते हैं। ईडब्ल्यूएस वाले को भी जनरल में रखा गया है, ये साफ शब्दों में कह दे तो आपको मिनिमम साठ, उनसठ नहीं, साठ लाएंगे तो आप पास माने जाएंगे, उससे ऊपर लाएंगे तो आपका मेरिट बनेगा, अपना जिला मिलेगा, क्योंकि जो आपने तीन जिला का चॉइस किया है, तीन जिला का देना होगा विकल्प ऑनलाइन फॉर्म में, क्योंकि आप सोच रहे थे मेरा ट्रांसफर हो जाए तो एग्जाम के थ्रू ही ट्रांसफर होगा। तो ये हो गया जनरल वालों के लिए। अब कुछ लोग बोल रहे हैं सर हम मान लीजिए बीसी टू में आते हैं, तो जो भी बीसी टू में है तो उनको भाई कितना लाना है, तो बीसी टू वाले को लाना है साढ़े छत्तीस परसेंट। तो एक ने बोला सर मात्र साढ़े छत्तीस, तो किसका भाई, तो चूंकि डेढ़ सौ का एग्जाम होगा तो इसका साढ़े छत्तीस मिनिमम लाना होगा। साढ़े छत्तीस परसेंट का मतलब हुआ बट्टा में सौ, ये दशमलव हटाएंगे तो एक नीचे जीरो आ जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट गया। जब इसको आप भागा देंगे यानी पंद्रह को साढ़े इससे गुना करने के बाद आपका आ जाएगा चौवन दशमलव सात पाँच यानी पचपन, यानी पचपन नंबर आपको बीसी टू वाले को लाना होगा, अनिवार्य है, तभी आप उत्तीर्ण माने जाएंगे। समझ गए ना आप? चलिए आगे चलिए, जो भी ईबीसी, ईबीसी में आते हैं उनको भी हम बता दें, जो भी ईबीसी में आते हैं अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी बीसी, इसी का दूसरा नाम है बीसी वन, इसको ध्यान रखिएगा। तो इनको कितना लाना होगा, तो इनको लाना होगा डेढ़ सौ का चौंतीस परसेंट, चौंतीस परसेंट। मैंने इतने एक जीरो से एक कट जाएगा। अब जब इसको कीजिएगा पंद्रह को चौंतीस से गुना कीजिए, चौंतीस को पंद्रह से गुना कीजिएगा तो देख लीजिए आपका क्या आएगा। पाँच चौके पाँच चौके बीस, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह पाँच तिया पंद्रह और दो सत्रह, चार एक आए चार, तीन एक आए तीन, जीरो सात चार ग्यारह, हाथ में एक, तीन एक तीन एक चार पाँच, यानी पाँच सौ दस, और यहाँ बट्टा में दस है, ये कट जाएगा, यानी इक्यावन नंबर लाना होगा मिनिमम। जो भी ईबीसी वाले हैं, ईबीसी वाले, ईबीसी वाले जो भी पुरुष भाई है, महिला की भी बात नहीं कर रहे हैं, महिला कोई भी वर्ग की हो, S C S T P H EBC BC two general, उनको मात्र बत्तीस परसेंट लाना है, कोई भी महिला हो, यानी अड़तालीस नंबर, डेढ़ सौ का मात्र अड़तालीस तो लाना ही होगा पास होने के लिए। लेकिन जो पुरुष भाई है ईबीसी में, उनको इक्यावन नंबर लाना होगा। अब आते हैं किस पे भाई, जो भी भाई एस सी एस टी में है उनको भी बता दें, जो भी भाई एससी में है या एसटी में आते हैं या जो भी दिव्यांग, दिव्यांग है, पीएच या, या महिला, महिला कोई भी हो, किसी भी वर्ग की महिला हो, इन सभी को मात्र लाना है बत्तीस परसेंट। बत्तीस परसेंट का मतलब हो गया डेढ़ सौ का बत्तीस परसेंट आपका कितना होता है, आप खुद समझदार है, एक जीरो से एक कट जाएगा, बत्तीस को पंद्रह से भाग देंगे तो आपको जब सब कुछ करने के बाद आपको अड़तालीस, अड़तालीस मार्क्स लाना होगा और आप उत्तीर्ण माने जाएंगे। ये बहुत बड़ी आपको न्यूज़ देने का प्रयास किया और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने जितने भी साथी हैं, नियोजित भाई बहन, जितने भी शिक्षक और शिक्षिका हैं, निवेदन है कि इस वीडियो को शेयर कीजिएगा कि कितने पे पास माने जाएंगे, क्या है मानक, मेन यही है, ये हम बताने का प्रयास किए। मिनिमम इतना लाना होगा जो मैंने बताया है, जो पेपरों के माध्यम से भी दिया है। तो आप सभी आशा है और आशान्वित है कि आप बहुत बढ़िया से तैयारी कीजिए और रात में भी हम लाइव आते हैं जीके जीएस को लेके, बिल्कुल बिंदास आप पढ़ते भी रहिए, हमारे साथ जुटे भी रहिए। आपको सौ परसेंट आपको हम सफलता दिलाने का प्रयास नहीं बल्कि मेरा मुहिम है कि आपको सफल ही कराना है। जय हिंद, जय भारत।